आपके साथ है आज एक न्यू चैप्टर की डिस्कशन करेंगे जो है provisions एंड reserves. ये बहुत छोटा सा चैप्टर है जो एक लेक्चर में ही हमारा कंप्लीट हो जाएगा और ये सारी थ्योरेटिकल डिस्कशन है। बेसिकली ये चैप्टर नहीं है, ये आपका ना कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट इन द सेंस कि आपको ये पता होना चाहिए कि provisions क्या होती हैं, रिजर्व्स क्या होते हैं, इन दोनों में डिफरेंसेस क्या होते हैं provisions एंड reserves में, और how many types of reserves, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये एक बेसिकली इसको एक चैप्टर की शेप में दे दिया जाता है टेक्स्ट बुक्स में, ठीक है। एक्चुअल में इसको हम चैप्टर नहीं मानते, ये बेसिकली एक प्रोनाउंसिएशंस हैं जिसके रिगार्डिंग मेरे को आपको समझाना है कि provisions क्या होती हैं, रिजर्व्स क्यों बनाए जाते हैं और कितनी तरह की provisions होती हैं और इन दोनों में डिस्टिंक्शन क्या है, ठीक है। तो आज हम इससे इसकी एक डिस्कशन करते हैं जो अप्रॉक्सीमेशन एक लेक्चर में ही हमारा ये सारा कुछ कंप्लीट हो जाएगा। बेटे provisions क्या होते हैं, पहले प्रोविजन को हम समझते हैं। प्रोविजन होता है, इन सिंपल वर्ड्स में आपको समझाऊं, with the purpose to face certain liabilities. आपके बिजनेस में कुछ ऐसी लाइबिलिटीज होती हैं जो सर्टन है। फॉर एग्जांपल, आप बिजनेस कर रहे हो, सेल्स कर रहे हो, सेल से प्रॉफिट अर्न करोगे और प्रॉफिट आपकी इनकम है, और इस इनकम के ऊपर आपको कभी ना कभी, आज नहीं तो कल नहीं तो दो साल बाद इनकम टैक्स देना पड़ेगा। तो इनकम टैक्स आपको मालूम है कि हाँ भी कि मेरे को मेरी इतनी सेल्स एक्सपेक्टेशन है, पिछले साल मैंने इतनी सेल की थी, इस बार मेरी इतनी सेल होने की पॉसिबिलिटी है और इतनी सेल्स के ऊपर मेरा इतना प्रॉफिट बनने की पॉसिबिलिटी है और इतनी इनकम के ऊपर मेरे को गवर्नमेंट को इनकम टैक्स देना पड़ेगा। एक हमारी एस्टिमेशन चल रही है, मैं ये नहीं बोल रहा कि एक्यूरेट आप कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है ना, हम एक्यूरेट थोड़ी कैलकुलेट करते हैं, फ्यूचर फोरकास्ट थोड़ी हम कर सकते हैं, बट एस्टिमेशन तो लगा सकते हैं ना। प्रोजेक्टेड सेल्स के डाटे को, मतलब प्रीवियस ईयर्स की, प्रीवियस ईयर की जो सेल्स हैं उस डाटे को पिक करके हम उसकी एक प्रोजेक्शन तो कर सकते हैं ना, एक एस्टिमेशन कर सकते हैं कि आने वाले टाइम में मेरा इनकम टैक्स कितना बनेगा। और ये तो आ, मतलब सर्टन है, ये तो बेटे निश्चित है कि आपको इनकम टैक्स तो पे करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो इनकम टैक्स की ये लायबिलिटी आने वाले टाइम में आपकी पेबल है। हाँ, ये श्योर नहीं है कि ये लायबिलिटी कितनी होएगी, कितनी कम होएगी, कितनी ज़्यादा होएगी, बट आपको मान लो जी कि एक एक्सपेक्टेशन है, आपकी एक प्रोबेबिलिटी है कि दस हज़ार रुपया हमारा इनकम टैक्स बनेगा, तो फिर आप अपनी बुक्स में दस हज़ार की इनकम टैक्स की क्या बना लेते हो, प्रोविजन। प्रोविजन वर्ड मैंने आपको वहाँ पे भी समझाया था जब मैंने आपको जर्नल की डिस्कशन की थी। तो प्रोविजन बेसिकली क्या होता है आपका, पी का मतलब होता है प्रोबेबल आपके लॉसेस, ठीक है, या प्रोबेबल आपके जो रिस्क हैं, ठीक है। आर का मतलब क्या होता है, रिलायबल एस्टिमेट्स, और ओ का मतलब क्या होता है, आउटफ्लो ऑफ फंड्स।
ठीक है, मतलब मैं ये बोल सकता हूं कि पी का मतलब प्रोबेबल इवेंट्स, ठीक है, आर का मतलब जिसका हम रिलायबल एस्टीमेट कर सकते हैं, और ओ का मतलब क्या होता था, आउटफ्लो ऑफ फंड्स। मतलब ये हो गया कि कुछ ऐसे एक्सपेंसेस जो आने वाले टाइम में मेरा पेएबल है और ये सर्टन है कि वो पे करना पड़ेगा, उनको फेस करने के लिए आज ही हम अपने प्रॉफिट में से एक खर्चा बुक कर लेते हैं, अपने प्रॉफिट को आज ही रिड्यूस करके कर लेते हैं, अपने प्रॉफिट को आज ही रिड्यूस करके बिठा लेते हैं और अपने माइंड को इंस्ट्रक्शन दे देते हैं कि अगर आने वाले टाइम में ये एक्सपेंस आया तो मैं ऑलरेडी अपने प्रॉफिट्स में से ये पैसा निकाल के साइड पे रख चुका हूँ और मैं इससे वो लाइबिलिटी को पे कर दूँ। मैं इसको ना आपको एक और इलस्ट्रेशन से समझाता हूँ, मेरे दिमाग में आई है। आप ये लगाओ फॉर एग्जांपल कि आपने ना हर एक के घर में, ठीक है, मैरिज ओकेजन्स के ना इनविटेशंस आते हैं, ठीक है, और ऑन एन एवरेज हम ये लगा के चलें कि वो मैरिज के जो इनविटेशंस हैं कि जिसमें अब देखो फ्री में तो नहीं ना मैरिज अटेंड होती होती, जो भी मैरिज होती है ये कोई फ्री में थोड़ी जाएगा, ठीक है ना। वो अगला इनविटेशन दे के गया, चलो आजकल तो लोग व्हाट्सएप पे ही इनविटेशन दे देते हैं, ठीक है, या पहले ज़माने में, या मतलब पहला ज़माना नहीं मैं बोल सकता, थोड़ी व्हाट्सएप से पहले लोग स्पेशली वो स्वीट स्वीट्स का डब्बा दे के जाते थे और इनविटेशन होता था प्रॉपर पूरा, और डब्बे की वैल्यू से आप जजमेंट करते थे कि मेरे को इसको कितना शगन डालना है। ऐसे ही होता ना, यहाँ भाई पाँच सौ का डब्बा है यार, इसका मतलब कम से कम पाँच सौ तो डालना ही पड़ेगा, नहीं तो ग्यारह सौ तो डालेंगे ही। तो आपको मालूम है कि एक साल में इतनी शादियां आने वाली हैं, इतने मैरिजेस ओकेजन आने हैं, तो उसको फेस करने के लिए आपको कम से कम एक साल में मान लेते हैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ सेपरेट रखना पड़ेगा, मान लेते हैं, ठीक है। किसी को ग्यारह सौ शगन डालना है, किसी को इक्कीस सौ डालना है, किसी को पाँच सौ वाले भी होते हैं। तो आपकी एक एस्टिमेशन है कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ मैंने शगन का ना एक मैंने अलग कर लेना कि यार कब मैंने एक बॉक्स लगा लिया जिसके ऊपर मैंने लिख दिया कि शगन्स, ठीक है, जो मेरे को शगन देने हैं लोगों को। अच्छा, वो बॉक्स में मैं हर महीने मान लो कि मैं पंद्रह सौ रुपया या दो हज़ार रुपया पर मंथ उसमें डाल देता हूँ, तो एक साल का मैं चौबीस हज़ार डाल दूंगा। जब भी कोई फंक्शन आएगा, कोई मैरिज आएगी, या मेरे को शगन डालना पड़ेगा, किसी की रिंग सेरेमनी होती है, किसी की बर्थडे होता है, ठीक है, तो मेरे को वहाँ पे जाना है, तो मैं वो अपने शगन वाला बॉक्स ओपन करूँगा, उसमें से पैसे निकालूंगा और जाके अपने शगन वाला जो हमारा एनवलप होता है उसमें डाल के हम शगन दे आएंगे, ठीक है, क्योंकि हमने उसका सेपरेट बॉक्स लगा दिया, शगन बॉक्स, ठीक है। अच्छा, एक बॉक्स ना हमने एक और सेपरेट से लगा दिया जो जिसके ऊपर हमने लिख दिया कि हाँ भी यार ये जब ज़रूरत पड़ी हम तब यूज़ करेंगे।
ठीक है, कि उसमें भी आपने पाँच सौ हज़ार रुपया डालना शुरू कर दिया पर मंथ। उसके ऊपर कुछ स्पेसिफिक नहीं लिखा हुआ कि ये शगन के लिए यूज़ करना है। जो दूसरा वाला बॉक्स है वो आपने वैसे ही रख दिया बस कि यार जब लगेगा ना कि हमें हमारे को यार पैसे की ज़रूरत पड़ी है तब हम इसमें से निकालेंगे और यूज़ कर लेंगे, ठीक है, उसके ऊपर कोई नाम नहीं लिखा हुआ। तो अब ये जो मैंने, अब आप बताओ कि अगर आपको शगन डालने हैं फिर तो फर्स्ट बॉक्स ही चूज होएगा ना, जिसके ऊपर शगन लिखा हुआ है, शगन सेरेमनीज, मनी फॉर शगन सेरेमनीज, या शगन सिर्फ आप शगन, ओ sorry, money for marriages occasions, यहाँ ऊपर सीधा लिखा होएगा शगन। तो जब भी आपको कहीं शगन डालना है तो आप फर्स्ट बॉक्स को चूज करोगे। जब भी आपको शगन के अलावा कुछ करना है, कुछ आपको पैसे की ज़रूरत पड़ी, ठीक है ना, डेली नेसेसिटीज में कोई पैसा ज़रूरत पड़ गया, तो आप सेकंड वाले बॉक्स को चूज करोगे। अब यहाँ पे जो फर्स्ट वाला बॉक्स है ना वो सर्टन है। सर्टन मतलब ऐसा तो हो नहीं सकता कि किसी की पूरे साल में मैरिज का आपको इनविटेशन ही ना आए, ठीक है ना, तो वो सर्टन है और वो यूज भी कहाँ पे होना है, सिर्फ शगन सेरेमनीज पे। दूसरे वाला बॉक्स आप जहां पे मर्जी यूज कर सकते हो, दूसरे वाले बॉक्स के जो पैसे हैं, ठीक है। तो पहले वाला बॉक्स जो स्पेसिफिक सर्टन लायबिलिटी को फेस करने के लिए बनाया गया ना, उसको बोलते हैं बेटे प्रोविजन, ठीक है। प्रोबेबल लॉसेस, प्रोबेबिलिटी है कि ये लॉसेस होएंगे, ये इवेंट्स होएंगे, ठीक है। आर का मतलब रिलायबल एस्टिमेट्स, मेरा रिलायबल एस्टिमेट भी है कि बीस हज़ार के शगन डालने पड़ सकते हैं। और ओ का मतलब जब शगन डाल के देंगे तो आउटफ्लो ऑफ फंड्स हो गया, दैट इज ए प्रो, ठीक है ना। पी आर ओ का प्रो का मतलब ये मैंने आपको समझाया है, ये मैंने खुद नहीं बनाया। ये बेटे हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर 29 जो provisions के ऊपर हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना हुआ है, issued by the Institute of Chartered Accountants of India, वहां पे ये प्रोविजन की डेफिनेशन है, ठीक है, प्रो की डेफिनेशन। विजन का मतलब क्या होता है कि विजन, हम एक अपना विजन नहीं फिक्स करते, तो ये हमने प्रो का विजन फिक्स किया होता है, तभी ये प्रोविजन हो जाती है, with the purpose to face certain liabilities. और जो दूसरे वाला बॉक्स है हमारा, उसका नाम रखेंगे हम अकाउंटेंसी की लैंग्वेज में रिजर्व्स। वो बेटे हमारे reserves with the purpose to face uncertain liabilities. कभी भी कोई अनसर्टन लाइबिलिटीज आई, ठीक है ना, जिसके बारे में हमने नहीं सोचा था, हमें कोई ज़रूरत पड़ी कहीं पे भी, तो वहां पे हम यूज कर लेंगे रिजर्व्स को। रिजर्व्स की भी आगे कैटेगरीज होती हैं, स्पेसिफिक रिजर्व्स हैं, सीक्रेट रिजर्व हैं, जनरल रिजर्व्स हैं, वो मैं आपको समझाऊंगा। मैंने आपको बेसिक डिफरेंस समझा दिया। और इसमें बेसिक डिफरेंस क्या है कि जो प्रोविजन है ना, वो आपके आज के प्रॉफिट्स में से ही बनाई जाएगी।
ठीक है। चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स, आने वाले खर्चे को पहले ही फिक्स कर दिया जाएगा कि भाई आने वाले खर्चे को फेस हम ऐसे करेंगे। It is a charge against profits. Charge का मतलब क्या होता है कि जो चार्जेस हैं, जो प्रॉफिट्स को क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे। बट बेटे जो रिजर्व्स होते हैं ना, वो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स नहीं है। आपकी मर्जी है आपने बनाने हैं कि नहीं बनाने। प्रॉफिट्स नहीं है तो नहीं बनाओगे, प्रॉफिट्स हैं तो आप बना लोगे। तो वो प्रॉफिट्स के ऊपर चार्ज नहीं है, फिक्स नहीं है। पर जो प्रोविजन है ना, ठीक है ना, वो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स हैं। चाहे प्रॉफिट्स हो आपके चाहे ना हो, चाहे लॉसेस में चल रही हो कंपनी, तब भी ये बन जाएगी। चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स का मतलब क्या होता है कि ये प्रॉफिट्स को रिड्यूस करेगी, और जो प्रोविजन होती है ये प्रॉफिट्स को रिड्यूस कर देती है, ठीक है। बट जो बेटे हमारे रिजर्व्स होते हैं ये प्रॉफिट्स को रिड्यूस नहीं करते, ये प्रॉफिट्स का ही एक पार्ट है, ठीक है ना। जैसे हमने कोई एक डेयरी मिल्क चॉकलेट लेके आए, ठीक है, उसमें मान लो आठ पीसीस हैं, तो उसमें से मैंने चार पीसीस अलग कर दिए, चार अलग कर दिए। तो जो चार अलग अलग किए तो बेसिकली ये चॉकलेट थोड़ी रिड्यूस हुई, चॉकलेट में तो आठ पीस ही थे, तो वो मैंने रिजर्व की है। हम बोलते हैं ना चलो यार चार पीसीस रिजर्व कर दो, वो चार स्क्वेयर्स आप रिजर्व कर दो, मेरा ब्रदर आएगा उसने वो खानी है, तो वो रिजर्व हो गई, ठीक है, जो प्रॉफिट्स में से बनती है। बट जो प्रोविजन है ये तो एक्सपेंस को बुक करती है और ये प्रॉफिट्स को रिड्यूस कर देती है। ये टेक्निकल डिफरेंस है, ठीक है। इसको अब मैं आपको थ्योरेटिकल शेप में भी समझाऊं जरा, और आपको वो इसकी टाइप्स भी समझा दूंगा अभी मैं, और हमारा इसी लेक्चर में ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और बेटे अब आप देखोगे जरा, इसको मैं जरा साइड पे करूं अपनी फ़ोटो को, तो ये देखो, सबसे पहले तो आपको कोई पूछे provision, what is provision, provision क्या है, पढ़ते हैं जी। A provision the amount set aside, एक ऐसी अमाउंट जो हमने सेपरेट रखी हुई है for the purpose of providing for any for any known liability, आ गया ना, फॉर एनी नॉन लाइबिलिटी, एक ऐसी अमाउंट जो हमने साइड पे रखी हुई है नॉन लाइबिलिटीज को फेस करने के लिए। नॉन लाइबिलिटी का मतलब क्या हो गया कि जो लाइबिलिटी हमें मालूम है कि आने वाले टाइम में तो यार ये पैसे खर्चने ही पड़ेंगे, ठीक है, और अनसर्टन लॉसेस, ठीक है, नॉन लाइबिलिटी का मतलब वो शगन वाली एग्जांपल, ठीक है, अनसर्टन लॉसेस कि अगर बाय चांस मेरे डेटर्स ने मेरे को पैसे ना दिए तो वो बैड डेट्स हो गए, तो इस बैड डेट्स को फेस करने के लिए मैंने क्या बनाई होगी, प्रोविजन, ठीक है। नॉन लाइबिलिटी जैसे इनकम टैक्स, कि आने वाले टाइम में आपको इनकम टैक्स तो पे करना ही पड़ेगा ना, this one is your non liability, ठीक है। तो ये मतलब हो गया अन अपना नॉन लाइबिलिटी का। और अनसर्टन लॉसेस का, ठीक है। अब उसके बाद हम आगे चलते हैं जी, और एक्सपेंस, आपने कोई आगे वाले एक्सपेंस को भी फेस करना है, the amount of which can not be ascertained with certainty, उसकी अमाउंट आप अभी कैलकुलेट नहीं कर सकते, पर वो होनी है विद सर्टेनिटी। मतलब ये हो गया कि अभी मेरे को ये फाइनलाइज नहीं है कि मेरा इनकम टैक्स कितना बनेगा, पर ये जरूर है कि इनकम टैक्स बनेगा जरूर, इनकम टैक्स देना जरूर पड़ेगा, ये श्योर है, पर कितना देना पड़ेगा ये नहीं मालूम। तो सर्टेनिटी का मतलब ये है कि इनकम टैक्स बनेगा जरूर, पर कितना बनेगा कैन नॉट बी असर्टन, ये अभी कैलकुलेट नहीं कर सकते। बनेगा, ठीक है, इनकम टैक्स बनेगा यस, पर कितना बनेगा ये नहीं मालूम। तो हम अपने एस्टिमेशन के हिसाब से क्या बना लेंगे, प्रोविजन, ठीक है, is referred to as provision. For example provision for depreciation, provision for income tax. अच्छा, प्रोविजन का ना एक फीचर है, प्रोविजन ना हमेशा स्पेसिफिक लिखा होएगा ये किस चीज की प्रोविजन है, provision for income tax, provision for depreciation, ऐसे नहीं खाली होएगा कि प्रोविजन, ऐसे नहीं हो सकता। Provision for doubtful debts, provision for bad and doubtful debts, provision for bad debts, ठीक है। तो वो प्रोविजन हमेशा स्पेसिफिक होएगी। उसके बाद अकाउंटिंग ट्रीटमेंट एंड disclosure और provision in the balance sheet. हमें अकाउंटिंग में, अ, प्रोविजन को कैसे दिखाना होता है? Provision is a charge against profits. Charge against profits मतलब ये प्रॉफिट्स को रिड्यूस करेगी। मान लो आपने 5 लाख अर्न किया, आपने 20,000 की प्रोविजन फॉर इनकम टैक्स बना दिया, तो आपका प्रॉफिट बेटे कितना रह गया, 4,80,000। तो आने वाले इनकम टैक्स को ये पहले ही एस्टिमेशन के हिसाब से बुक करके रख लेगी। बाद में एक्चुअल में जब इनकम टैक्स की लायबिलिटी कैलकुलेट होएगी, मान लो आपकी लायबिलिटी 15,000 होती है, आपने प्रोविजन बुक कर ली 20,000, तो 5,000 प्रोविजन में पड़ा रहेगा, ठीक है ना। जैसे शगन वाली एग्जांपल, शगन मान लो आपके 20,000 आपने शगन, अ, ट्व-, 24,000, 2,000 रुपया पर मंथ के हिसाब से आपने शगन बॉक्स में डाल दिया। हो सकता है एक्चुअल में आपको इन्विटेशन ही इतनी आई है कि सिर्फ 15,000 का शगन ही पे हुए, तो ठीक है जी, शगन बॉक्स में 9,000 पड़ा रहेगा, ठीक है। अगर बाय चांस हमें इन्विटेशन 25,000 के आ जाएं, शगन बॉक्स में तो 24,000 है, फिर 1,000 हम अपने प्रॉफिट में से और निकाल के देंगे। 24,000 हम शगन बॉक्स में से यूज़ करेंगे, 1,000 अपने प्रॉफिट्स में से यूज़ करेंगे, मतलब अपना फ्रेश अपनी पॉकेट से 1,000 निकाल के देंगे, ठीक है। तो provision is a charge against profits and it is created by debiting the P and L account. P and L account को डेबिट किया जाएगा, मतलब पी एंड एल अकाउंट में ये लॉस बुक किया जाएगा और डेबिट करके पी एंड एल अकाउंट में ये लॉस बुक करके प्रॉफिट्स को क्या कर दिया जाएगा, रिड्यूस कर दिया जाएगा। In the absence of balance sheet, ठीक है, in sorry in the balance sheet, absence बोल गया सॉरी वे, in the balance sheet, balance sheet में इसका क्या सीन होएगा, बैलेंस शीट में बेटा इसका सीन क्या होना चाहिए, एक सेकेंड, बैलेंस शीट में इसका सीन क्या होना चाहिए, the amount of provision May be shown either, या तो आप उसको asset side by the deduction of concerned assets, या तो आप एसेट्स में से उसको माइनस करके दिखा दो। बेसिकली प्रोविजन ना आपके प्रॉफिट्स का ही एक पार्ट है और ये बेसिकली बेटे हमारी लायबिलिटी है। जो प्रोविजन होती है ना, ये हमारी लायबिलिटी है, ठीक है। इट इंक्रीजेज आवर लायबिलिटीज, ये हमारी लायबिलिटी इंक्रीज करती है, ठीक है। चाहे आप उसको एसेट्स में से माइनस करके दिखा दो, ठीक है, चाहे आप उसको लायबिलिटी साइड दिखा दो, क्योंकि बैलेंस शीट में हमारी ना दो साइड्स होती हैं, एक हमारी लायबिलिटी साइड होती है, ये एक एसेट साइड है, ये लायबिलिटी है, ये एसेट है। चाहे तो आप प्रोविजन को, फॉर एग्जांपल आपने provision for bad and doubtful debts बनाया, ठीक है, वन थाउजेंड, चाहे तो प्रोविजन को लायबिलिटी साइड दिखा दो, नहीं तो आप एसेट्स में से ही प्रोविजन को क्या कर दो, माइनस कर दो। अगर आप एसेट में से प्रोविजन को माइनस करोगे फिर आपको लायबिलिटी साइड प्रोविजन दिखाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने एसेट्स में से ही उसको रिड्यूस कर दिया। अगर आपने एसेट्स में से इसको रिड्यूस नहीं करना, फिर आप लायबिलिटी साइड उस प्रोविजन को शो करना, ठीक है। तो मतलब दोनों में से आप कोई भी मोड को चूज कर सकते हो। बाकी इसकी ब्रॉड में डिस्कशन आपसे मेरी फाइनल अकाउंट्स में होएगी, जहाँ पे एक प्रॉपर एडजस्टमेंट है provision for bad debts, discount on debtors, उसमें मैंने बहुत ब्रॉड में रिकॉर्डिंग करवाई है, ठीक है। तो आप वो लेक्चर भी अगर लगा के फाइनल अकाउंट्स का आप देख सकते हो, वहाँ पे मैंने बहुत ब्रॉड में बोला हुआ है सब कुछ, क्योंकि अभी तो हमारे आपको बैलेंस शीट वगैरह या पी एंड एल के बारे में चलो अभी नॉलेज नहीं होएगी, क्योंकि अभी हम फाइनल अकाउंट्स के चैप्टर में पहुंचे नहीं हैं। पर जब आप फाइनल अकाउंट्स का चैप्टर देखोगे फिर आपको उसको ब्रॉड में समझ लग जाएगी। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन पे आइए जी। सेकंड क्वेश्चन आपका क्या है, why the provision is required to be created. हम प्रोविजन क्यों बनाते हैं, हमने शगन बॉक्स में पैसा क्यों डालना शुरू किया, ताकि हम शगन बॉक्स के शगन्स की जो एक्सपेंस है इसको फेस कर सकें, ठीक है ना, तो मतलब आने वाले लॉसेस को। तो यही रीजन है जी, to meet anticipated losses and liabilities. आने वाले लॉसेस और आने वाली लायबिलिटीज को फेस करने के लिए आपने प्रोविजन बनाई होती है। To meet non losses and liabilities, कुछ नॉन लॉसेस आपको पता ही होते हैं कि यार मेरे को शगन डालने ही डालने हैं, मेरे को इनकम टैक्स देना ही देना है, मेरे बैड डेट्स तो होएंगे ही होएंगे अगर मैं क्रेडिट सेल्स कर रहा हूँ, तो उसको फेस करने के लिए प्रोविजन बनाई जाएगी, ठीक है। To present correct financial statements, कि आपको अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को करेक्ट दिखाने के लिए भी क्या बनाई जाती है, प्रोविजन, ताकि आपके एस्टिमेशन के बेसिस पे और लॉसेस बुक हो जाएं। एक्चुअल में लॉसेस बाद में होने हैं, इनकम टैक्स की लायबिलिटी बाद में बननी है, बट इकतीस मार्च वाले दिन एक बार उसको एक्सपेक्ट एंटिसिपेटेड करके लॉस बुक कर दिया जाएगा, जिससे आपकी financial position true and fair view present करेगी। क्योंकि अगर आपने एक्सपेंस को पहले बुक नहीं किया फिर आपकी फाइनेंशियल पोजीशन जो है वो आपके प्रॉफिट ज़्यादा शो करेगी, ठीक है ना। पर आपको आने वाले एक्सपेंसेस को भी आज ही आप बुक कर लो, जिससे आपकी financial position true and fair view हो जाएगी।